कर दोस्तों कि आज का वीडियो है कर टाप सोग मशिन इस मशिन को कर टाप सोग के थे अलग-अलग टाइप के मेटल कट किया जाता इसके लिए इसे कट आप सोग मशिन के थे कि आज के वीडियो में मैं अलग-अलग मेटल इस मशिन से कट करके दिखाने वालोग सबसे पहले मैं यह स्ट्रेट कट कर 90 डिग्री में आपको कट करके दिखार हूं देखो यह बराबर कट किया नहीं तो मशिन से देखो कितना पर्फेक्ट कटिंग होता है ऐसे अलग- दिखाने टिल स्ट्रें टिलर श्ट्रेय पिविसी पाइप याद लोऊना इस पाइप स्क्वेट ऒइप स्कॉयर बाह असे अलग-अलग मेटल से कट करके दिखार हूं दिखाने घ्लोर में स्क्वार बॉर मेट स्कॉयर बाइब है यह लॉक करने का जिस साइज में आपने कोच गटिंग करने का इस मार्किंग करके बराबर लेवल में यहां पर मार्किंग करके लेने का मार्क के उपर कटर लगाने का दो इस तरह से मेटल कटिंग दो इस तरह से किया जाए मशिन स्टार्ट करने का कि अगर ब्लेड अक्टर पर्फेट राइड आगल अभी तरह पर्फेट राइड एंगल कटका कि दो दो अग्दम सिंपल है मसिन चलाने में इसको पास नो कोई बोर रहेगा कोई मसिन रहेगा कर दो ब्लेड रहेगा कर दो ब्लेड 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 पर्फेट राइड राइड पर्फेट राइड दो प्रश्च पाद नाइट डिग्री में जालवोनाइश पाइट करके देए यह अच्छे तरह से लॉक करनेगा इस तरह से लॉक करनेश पाइब है अगर चोटा रहेगा तो इसको पीछे बाइब में सपोर्ट देने का तो यह प्रॉस्ट ने होते हैं देखो इस तरह के ऐसा सपोर्ट देंगे इक्वल सपोर्ट देंगे इस सेम साइज का तो पकड़ बराबर मिलती हैं इस तरह से आप कोई भी साइज का पाइप राइट एंगल पर्फेट साइज से कट करें सकते हैं इससे के मार्ण मास प्रोडक्शन जल्दी होता है ऐसे अलग-अलग मेटल आप कट-कट की देखें तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा अच्छी तरह से अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर किजिए और कॉमेंट किजिए और हमारा चानल सब्सक्राइब किजिए झाल आपको और क्यों कि भीड़िए और कर्या आपको को बातला मेटलों म ю उन ह। जार सब्सक्राइब किजिए मअगा है को टापको −